हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel XYZ banking पे। दोस्तों, सबसे पहले मैं काफ़ी दिनों के बाद में वीडियो डाल रहा हूँ, इसके पीछे कुछ परेशानियाँ थी, बट अब से मैं प्रयास करूँगा कि एटलीस्ट एक वीक में मैं एक वीडियो ज़रूर डालूँ। और अगर आप लोगों को किसी स्पेसिफिक टॉपिक्स पे वीडियो की ज़रूरत हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दें, मैं ज़रूर उसके ऊपर वीडियो बना करके मैं अपलोड करने का प्रयास करूँगा। तो अभी तक आप लोगों के साथ के लिए धन्यवाद और उम्मीद करता हूं कि आप आगे भी हमें इसी तरह से साथ देते रहेंगे और आप हमारे चैनल को अपने दोस्तों, परिजनों और घर वालों के बीच फॉरवर्ड करेंगे, जिससे कि उन्हें इस तरह की हेल्पफुल जानकारियाँ मिलती रहे। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है, आज का जो टॉपिक्स है, वह जो हमारे प्रवासी भारतीय, मतलब इंडिया से जो बाहर जाते हैं कमाने के लिए, इंडिया के बाहर जैसे दुबई हो गया, कतर हो गया, इन सब जगहों पे जब जाते हैं कमाने के लिए तो उन्हें सबसे पहली प्रॉब्लम जो आती है बैंक अकाउंट की, कि पैसे वहाँ से रेमिट कैसे करें, हमें कौन सा अकाउंट खोलना होगा। तो आज के वीडियो में मैंने दुबई में आप अपना अकाउंट कैसे खोलें, दुबई के किसी bank of baroda के अकाउंट में आप कैसे अपना अकाउंट खोल सकते हैं, कैसे उस अकाउंट को फॉर्म को फिल करना है, मैं उसी के ऊपर मैं यह वीडियो लेकर के आया हूँ। तो याद रखिएगा दोस्तों, यह दुबई के लिए है। हालांकि इसी तरह का प्रोसीजर बाकी अदर का मतलब सारे NRI accounts के लिए होता है, बट ये दुबई के लिए क्यों है वो आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। और तो bank of baroda को चूज करने का क्या मेरा इसके पीछे का रीज़न क्या है कि देखो, bank of baroda के highest number of branches overseas में है, इससे ज़्यादा ब्रांचेज किसी भी इंडियन बैंक के विदेशों में नहीं है। तो इसलिए मैंने ये कन्वीनियंट आप लोगों के लिए सोचा कि आप लोगों की bank of baroda की ब्रांचेज आपको बाहर में कई जगह मिल जाएगी। तो दोस्तों, आप बिना देर के हुए बढ़ते हैं आगे इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी और प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर देंगे। तो चलिए, सबसे पहले देखिए, ये bank of baroda की वेबसाइट है, इसमें मैं दिखाने वाला हूँ कि आप जो मैंने फॉर्म फिल किया आप उसे कहाँ से आप प्राप्त कर सकते हो। तो सबसे पहले ये bank of baroda की वेबसाइट खोल लें, bank of baroda dot in. उसके बाद सबसे बॉटम में चले जाएं, बॉटम में आपको एक जगह डाउनलोड फॉर्म्स दिखेगा, इस पर क्लिक कर दें। उसके बाद आप देखें यहाँ पे आपको एक NRI का ऑप्शन दिख रहा है, NRI पे क्लिक करें। NRI पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे डिपॉजिट प्रोडक्ट्स में आ जाएं। यहाँ पे आपको NRI का सेविंग अकाउंट यह वाला फॉर्म आपको डाउनलोड करना है। ठीक है, मैंने फॉर्म ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, आप भी यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। अगर आपको कुछ जानना है NRI account के बारे में, क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, तो उसके बारे में भी मैंने डिटेल्स में सब कुछ बताऊंगा मैं इस वीडियो में। तो चलिए, अब मैं सबसे पहले अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको फॉर्म क्या-क्या लगेगा, डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेगा।
दो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो कॉपी लगेगी। इसके बाद आपको एक पैन कार्ड की कॉपी लगेगी। इसके बाद आपको आधार कार्ड की एक कॉपी लगेगी। आधार कार्ड के बाद आपको दोस्तों आपके पासपोर्ट की ज़रूरत होगी, पासपोर्ट की एक कॉपी लगेगी। उसके बाद वर्क परमिट और जो वीज़ा में जो आपको अप्रूवल रहेगा वह लगेगा। वैसे आपको डॉक्यूमेंट्स की डिटेल्स यहाँ पे भी मिल जाएगी। देखो, दो पासपोर्ट साइज़ की photo, latest photographs, passport, visa, ID, PIO जो भी है। डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब हम चलते हैं इस अकाउंट के मतलब इस अकाउंट को खोलने के लिए हमें फॉर्म को कैसे भरने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, यह है bank of baroda का NRI account opening form. ये अभी भी ओल्ड फॉर्म है और बैंक की वेबसाइट पे यही उपलब्ध है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ब्रांच दे देना है। यहाँ पे ब्रांच आपको जहाँ पे भी खोलना है अपना अकाउंट, फॉर एग्जांपल अगर आप दुबई में जा रहे हो, अगर आप शारजा में हो तो शारजा का, यूएई में हो तो यूनाइटेड अरब अमीरात का, जो भी जहाँ के ब्रांचेज हो आप वहाँ का ब्रांच लिख दें। आप इसे नहीं भी लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। डेट हमेशा करंट डेट डालें, जिस डेट में आप ब्रांच विजिट कर रहे हैं वही डेट आप डाला करें। टाइप ऑफ सेविंग अकाउंट में ऑब्वियसली आप सेविंग अकाउंट खोलना चाह रहे हैं, इसलिए सेविंग अकाउंट पे टिक कर दें। उसके बाद आपको यहाँ पे फुल नेम दे देना है, आपका जो भी नाम है, जिस तरह से आपका पासपोर्ट पे नाम हो उसी तरह से आप लिखें, ठीक है, उसमें कोई भी मिस्टेक्स ना करें। यहाँ पे मेल और फीमेल मतलब आप अपना जेंडर बता दें। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ बताना है। इस सेक्शन में आपको अपना पैन नंबर लिखना है, पैन कार्ड का नंबर लिखना है। ऑब्वियस अभी के टाइम में सभी के सभी लोगों के पास पैन कार्ड उपलब्ध होती है, बिना पैन कार्ड का तो अब अकाउंट भी बैंक वाले नहीं खोलते हैं। उसके बाद सर्विस ऑक्यूपेशन में आपको सर्विस देना, ऑब्वियस है कि जहां आप जा रहे हो आपको वहां पे सैलरी मिलती होगी, सैलरी मिलती होगी दैट मीन्स कि आप सर्विस कर रहे हो, सर्विस में आपको सैलरी मिल रही है, इसलिए आप यहाँ पे सर्विस दें। स्टेटस में जनरल दे दें, जी एन का मतलब होता है जनरल, आप चाहे तो I N D L भी कर सकते हैं, आप चाहे तो ए जी आर आई भी कर सकते हैं, अग्री भी कर सकते हैं, ओ टी एच भी कर सकते हैं। एनुअल इनकम आप यहाँ पे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप पाँच लाख से कम ना डालें, क्योंकि यह एक ऐसा चीज़ है ना, ये आपके प्रोफाइल को क्रिएट करता है। अब प्रोफाइल आपका जितना बढ़िया बनेगा वह आपके लिए फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इसके बेस पे ही आप bank of baroda में आप अलग-अलग कैटेगरी के कस्टमर कहलाते हो। इसमें आपको एक चीज़ और बेनिफिट मिल जाता है कि जब आप ऐसा करते हो तो जब आपकी कैटेगरी बनती है तो आपको अलग-अलग जो बैंक की तरफ से जो प्रोडक्ट आते हैं उसमें आपको डिस्काउंट्स भी मिलते हैं। उसके बाद नेशनलिटी आपको ऑब्वियस है इंडियन दोगे, अगर आप किसी और कंट्री का है तो आप और के, कोई कंट्री दे सकते हो, बट अब ये इंडियन के लिए फॉर्म है इसलिए यहाँ पे आप इंडिया दे दो। आप अपना फादर नेम करेक्ट डाला करें।
फादर नेम के बाद देखो आप यहाँ पे सैलरी पे आप टिक कर दो और एक यहाँ पे एनआरआई पे टिक कर दो। बाकी मैं एक बार फिर से मैं आपको क्लियर कर दूं कि यह फॉर्म बिल्कुल मैंने परफेक्ट भरा हुआ है। जो डेटा आपको फिल्ड नहीं है उसे आप फिल नहीं करेंगे। अगर इसमें किसी पॉइंट में आपको डाउट है तो आप क्वेश्चन रेज कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। उसके बाद ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन आप यहाँ पे सेल्फ दे दो। सेल्फ देने के बाद स्टेटमेंट जो आपको कैसे चाहिए, ऑब्वियस आपको ईमेल से आप ले लो, क्योंकि पासबुक प्रिंट करवाना ये सब करवाना अभी तो पॉसिबल है नहीं, इसलिए आप ईमेल कर दो और स्टेटमेंट फ्रिक्वेंसी आप मंथली कर दो, आपको स्टेटमेंट आपको ईमेल पे जाती रहेगी, ठीक है। और अगर आपको नेट BANKING चाहिए तो नेट BANKING पे टिक कर दे, डेबिट कार्ड चाहिए तो डेबिट कार्ड पे टिक कर दे, बॉब कार्ड तो क्रेडिट कार्ड होता है, मैं श्योर हूँ कभी इनिशियल स्टेज में आपको बॉब कार्ड नहीं मिलेगी। अगर आपको चाहिए, आपको एटीएम कार्ड पे आपका नाम क्या प्रिंट होना चाहिए, आप वह भी डिटेल्स यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको रेसिडेंशियल एड्रेस देना है, जहाँ पे आपका पैतृक गांव है, जहाँ पे आप परमानेंट रह रहे हो, आप वह वाला एड्रेस यहाँ पे प्रॉपर भर दें। उसके बाद यहाँ पे जो भी है एग्जैक्ट एड्रेस, मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आपके आधार कार्ड में या पासपोर्ट में जो भी एड्रेस अंकित हो, जैसे लिखा हुआ हो वही एड्रेस आप यहाँ लिखें, अपने तरफ से कुछ भी ऐड ना करें, नहीं तो यह bank of baroda है, आपका अकाउंट रिजेक्ट हो जाएगा, हो सकता है आपका अकाउंट ना खुले या आपको अननेसेसरी डिले होने का, डिले करने का सामना करना पड़े, क्योंकि फिर बैंक में आपको आना पड़ेगा। ऑब्वियस है कि जब आप छुट्टी लेकर के आओगे तो सारे घर परिवार के लिए आप टाइम निकाल करके आते हो। इसलिए इसे मैं फिर से बोल रहा हूँ कि जैसे आपके पासपोर्ट में या आधार कार्ड पे जैसे ही नाम अंकित है उसी तरह से आप नाम लिखें। और उसके बाद यहाँ पे आप अपना सिग्नेचर करें, इस सेक्शन में आप यहाँ पे अपना सिग्नेचर करें। कम्युनिकेशन एड्रेस जहाँ पे आप विदेश में, जहाँ पे आप दुबई में या बाहर में जहाँ पे भी आप गए हो, वहाँ पे कहाँ पे आप आपका रहना है, या फिर आप अपना ऑफिस का एड्रेस यहाँ पे दे सकते हो, जो कि आपके वीज़ा में भी अंकित होगा या फिर आपके वर्क परमिट में भी अंकित होगा, और वही चीज़ आपको देना है, क्योंकि जो भी आपका कम्युनिकेशन होगा वह आपका यहीं से होगा। अब मोबाइल नंबर डालना ना भूलना, यह मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। परमानेंट एड्रेस ऑब्वियस आप अपना इंडिया का, जहाँ पे भी आप इंडिया में रहते हो उसका एड्रेस आपको यहाँ पे सही सही फिल करना है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं तो आपको अदर इन्फॉर्मेशन में जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है आप उस पर टिक कर दें। मंथली इनकम जो भी आपका बनता है वो आप टिक कर दें। जो भी अगर आपको लगता है फाइव थाउजेंड है, पाँच हज़ार से दस हज़ार है, दस हज़ार से बीस हज़ार है। और एक्सपेक्टेड एनुअल टर्नओवर, मतलब आप अपने इस खाते में कितना डिपॉजिट और विड्रॉल करोगे, वो एक अप्रॉक्सीमेट आपको वैल्यू निकालनी पड़ती है पूरे एक साल की, ठीक है। तो इसका मतलब मैंने यहाँ पे सात लाख डाला है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि मुझे इनकम टैक्स की नोटिस आ जाएगी या ऐसा वैसा कुछ नहीं है। बैंक में सिर्फ आपकी एक प्रोफाइल क्रिएट होती है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे फिर से प्राइवेट लिमिटेड, ऑब्वियसली आप बाहर में गए हो काम करने के लिए तो आपका जो कंपनी होगा वो ऑब्वियसली प्राइवेट लिमिटेड ही होगी, तो इसलिए प्राइवेट लिमिटेड पे ठीक कर दें। उसके बाद बाकी आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर फिर से करना है, जो सिग्नेचर से आप पैसा विड्रॉल करेंगे आप वही सिग्नेचर आप यहाँ पे लिख दें, मतलब कर दें। उसके बाद नीचे आते हैं, यह सेक्शन अब मैंडेटरी नहीं रहा है, यह सेक्शन अब किसी के लिए भी मैंडेटरी नहीं रहा है, इसलिए मैंने इसे ब्लैंक छोड़ा है, आपके लिए भी मैंडेटरी नहीं होगा। हालांकि ये सेक्शन आपको पूरा जो सो बैंक ऑफिशियल के द्वारा भरा जाएगा, फिर भी आप यहाँ पे टाइटल ऑफ द अकाउंट आप चाहे तो भर सकते हैं। मिस्टर एम आर यूज होता है मेल के लिए, मिस यूज होता है गर्ल्स लड़की के लिए जो अनमैरिड होती है, and M R S use होता है जिसकी शादीशुदा हो गई है उसके लिए। ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन सेल्फ डालना, ब्रांच दुबई, यहाँ पे आप अपना नाम लिख देना और इस स्पेसिफिक सिग्नेचर में आप अपना सिग्नेचर कैसे करोगे वही सिग्नेचर यहाँ पे होना चाहिए। और यहाँ पे एक आपका रिसेंट साइज का पासपोर्ट का पासपोर्ट साइज का फोटो आपको यहाँ पे लगेगा। उसको चिपकाने के बाद आप बस थोड़ा सा नीचे आ जाए। नॉमिनी दोस्तों ज़रूर भरा करें, नॉमिनी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप नॉमिनी नहीं भरेंगे तो आपको अगर कुछ हो जाता है खुदा ना खास्ते तो फिर आपको इन फ्यूचर आपके फैमिली को बहुत दिक्कत होने वाली है। अननेसेसरी बैंक की भागा दौड़ी हो जाएगी, डॉक्यूमेंट्स ये लाओ वो लाओ, स्टाम्प करो ये करो। इसलिए मेरी राय में आप नॉमिनी फील्ड ज़रूर भरा करें। तो नॉमिनी फील्ड देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपका नाम होगा, आप किसको नॉमिनी बनाना चाहते हैं उसका नाम यहाँ पे डाल दें। एड्रेस क्या होगा तो मैंने लिख दिया सेम एज रेसिडेंट, मतलब जो मेरा रेसिडेंशियल एड्रेस है वही रेसिडेंशियल एड्रेस यहाँ का भी होगा। रिलेशनशिप क्या है नॉमिनी के साथ वह डाल दें। नॉमिनी का एज कितना है वह यहाँ पे डाल दें। अगर नॉमिनी माइनर है तो आपको दो विटनेस की ज़रूरत पड़ जाती है, अगर नहीं है माइनर तो कोई बात नहीं है। सॉरी मैंने बोला विटनेस की ज़रूरत पड़ जाती है, आपको गार्जियन की ज़रूरत पड़ जाती है नॉमिनी के केस में। और यहाँ पे आपका सिग्नेचर होगा। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आए तो आपको जो पेज नंबर फोर मिलेगा उसमें आपको फोटो आइडेंटिटी में कौन सा डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हैं और एड्रेस प्रूफ में कौन सा डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हैं वही आपको देना है। आप यहाँ पे चाहे तो अपना पैन कार्ड का भी डिटेल्स दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे अभी के लिए आधार कार्ड चूज किया और ये जो जितने भी फील्ड हैं ये डमी फील्ड है, ठीक है, मतलब डमी वैल्यू मैंने डाले हैं सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है। यूसिंग अथॉरिटी डाल दें, प्लेस ऑफ इशू डाल दें। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में आप ऑब्वियस आप अपना पासपोर्ट का डिटेल्स देंगे और जो भी पासपोर्ट का नंबर है, पासपोर्ट इशू किसने किया है, वह गवर्नमेंट ने किया है, कब से इशू हुआ और कब एक्सपायर है, ये दो चीज़ आपका इंपॉर्टेंट है पासपोर्ट के केस में।
उसके बाद ये सारे डेटा जो है सो बैंक ऑफिशियल के द्वारा फिल किए जाएंगे। अब इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, इसके अलावा एक और डॉक्यूमेंट आपको फिल करनी पड़ती है, उस डॉक्यूमेंट को भी मैं आपको बता देता हूँ, वह इंपॉर्टेंट है, वह भी आपको भरना पड़ेगा। बैंक ऑफिशियल आपको वह भी डॉक्यूमेंट देंगे। तो चलिए पढ़ते हैं उस डॉक्यूमेंट्स की ओर में। तो दोस्तों यह है देखो फाटका का form, F A T C A, इसको कहते हैं फॉरेन अकाउंट टैक्स कंप्लायंस, ऐसा कुछ इस अकाउंट का फॉर्मेट होता है। यह आपके लिए मैंडेटरी है, चाहे आप फॉरेन में रह रहे हो या आप NRI account खोल रहे हैं या फिर इंडिया में नॉर्मल सेविंग अकाउंट खोल रहे हो, यह जो सो फॉर्म अब आपके लिए मैंडेटरी हो गया है। इसमें बस कुछ नहीं करना है, मैं बता देता हूँ। इसमें अकाउंट नंबर तो अकाउंट खोलने के बाद भरा जाएगा। I am a tax resident option A पे टिक हो जाएगा। कंट्री आपकी इंडिया होगी। टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर मतलब आपका पैन कार्ड का नंबर यहाँ पे होगा। उसके बाद आपका यहाँ पे नाम होगा, आपके यहाँ पे फादर नेम होगा आपके फादर का। स्पाउस नेम ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हो आप अपनी पत्नी का नाम डालना तो आप डाल सकते हो, नहीं चाहते हो तो आप नहीं भी डाल सकते हो। जेंडर आपका जो है सो यहाँ पे जो भी आपका जेंडर है वह आप डाल दें। यहाँ पे आपका पैन कार्ड का नंबर होगा। आधार नंबर ऑप्शनल है इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं डाला है। आइडेंटिफिकेशन टाइम यहाँ देखो एक्सीडेंटली मैं भूल गया हूँ, मैं चलो मैं आपके लिए मैं डाल करके यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। ये डेटा आपको भरना है और यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन नंबर जो भी है आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑक्यूपेशन की बात करते हैं। ऑक्यूपेशन आप यहाँ पे सर्विस दे दें। उसके बाद date of birth, nationality, city of birth, ये तीन चीज़ हो गई। तीन चीज़ के बाद नीचे आ जाते हैं। इसके साथ फटका के साथ आपको कौन सा डॉक्यूमेंट्स सबमिट होगा वह डॉक्यूमेंट्स के बारे में आपको यहाँ पे बताया गया है। इतने डॉक्यूमेंट्स आपको फटका के साथ सबमिट करने पड़ेंगे। अब थोड़ा सा इसके नेक्स्ट पेज में आते हैं तो बस कुछ नहीं है, यहाँ पे आपका 14 नंबर ऑप्शन होता है, कंट्री ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है। फिर उसके बाद रेसिडेंशियल एड्रेस डालना है। उसके बाद फिर यहाँ पे जो सो रेसिडेंशियल एड्रेस जितने भी है वो भी डाल दें आप यहाँ पे। एड्रेस टाइप आपका जो भी होगा। और उसके बाद नीचे आकर के आपको सिग्नेचर वाले बॉक्स में यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है। डेट, जिस डेट में आप ब्रांच में फॉर्म सबमिट कर रहे हैं वही डेट डालें और बाकी यहाँ पे प्लेसेस को आप डाल दें। तो दोस्तों इसके अलावा एक और फॉर्म भरने की ज़रूरत पड़ती है, बट वह जो है सो आपका अगर ऑलरेडी कहीं पर अकाउंट है तो वहाँ से फेच कर लिया जाता है, उसको कहते हैं सी के वाई सी कहते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने बता दिया, इस फॉर्म को कैसे सही सही फिल करते हैं। बस आपको कुछ नहीं करना है, इस वीडियो को देख करके फॉर्म को भर करके बैंक में जा करके सबमिट कर दीजिए। विद इन अ डे मतलब 24 आवर्स के अंदर आपका अकाउंट सक्सेसफुली बैंक ऑफिसर के द्वारा खोल दिया जाएगा। अकाउंट जैसे ही खुलेगा तो आपको मोबाइल BANKING की फैसिलिटी, फ़ोन पे की फैसिलिटी या सारे चीज़ आपके मोबाइल पे एक्टिवेट हो जाएंगे, जिससे कि आपको अब बाहर से पैसा भेजने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देंगे। और अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में भी आप मेंशन कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते।